अगर दुर्भाग्य आपका लगातार पीछा कर रहा है और आपका काम बनते बनते बिगड़ जाता है या फिर कोई भी काम में सफल नहीं हो पा रहे हैं, तो आज हम आपको इससे मुक्ति पाने के लिए तुलसी के पत्ती से जुड़े अचूक उपाय बताएंगे। तुलसी का पौधा औषधीय गुणों के साथ ही सुख समृद्धि का भी प्रतीक माना जाता है। हिंदू धार्मिक मान्यताओं के अनुसार तुलसी के पौधे को बहुत ही शुभ माना जाता है। तुलसी के पौधे को माता लक्ष्मी का ही एक रूप माना गया है। इसके अलावा धर्मशास्त्रों में यह भी उल्लेख मिलता है कि तुलसी के पौधे में कई देवी देवता वास करते हैं। वास्तुशास्त्र में भी तुलसी के पौधे को घर में लगाने के कई फायदे बताए गए हैं। यदि तुलसी सूख जाए तो उसका किस तरह से उपयोग किया जा सकता है, आज इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि तुलसी की पत्ती के कई उपाय हैं जिनको करने से आपको आर्थिक सुखों की प्राप्ति होती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अपने सोए भाग्य को जगाने के लिए आप आटे से एक दीपक बनाएं। इसके बाद शाम को उसमें घी और एक चुटकी हल्दी डालकर प्रज्वलित कर दें। फिर उस दीपक को तुलसी की जड़ों में उत्तर दिशा में रख दें। इस बात का खास ध्यान रखें कि दीपक रखते समय आपका हाथ तुलसी को स्पर्श ना हो। ऐसा करने से आपकी बंद किस्मत खुलने लग जाएगी। अपने दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदलने के लिए आप एकादशी के दिन तुलसी के पौधे को गुड़ का भोग लगाएं। मान्यता है कि ऐसा करने से माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु बहुत प्रसन्न होते हैं। भगवान विष्णु को गुड़ बेहद प्रिय है। वे भक्तों को खूब आशीर्वाद प्रदान करते हैं और सुख दुख के भंवर से तार देते हैं। अपने बुरे दिनों से मुक्ति पाने के लिए आप रोजाना तुलसी के पौधे पर जल चढ़ाएं। तुलसी के पौधे का पूजन करते समय उसके पास बैठकर 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जप करें। इसके साथ ही माता तुलसी के सामने बैठकर अपनी सारी समस्याएं उन्हें बताएं, क्योंकि तुलसी के पौधे में माता लक्ष्मी का वास होता है, इसलिए आपकी मुराद सीधे माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु तक पहुंचती है, जिससे वे आपके सारे संकट दूर कर देते हैं। ऐसी ही अच्छी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।